हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम बात करेंगे सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर वर्सा सोलंकी के बारे में हो सकता है मैं कल तक जिंदा ना रहूं दोस्तों क्योंकि 21 लोगों को भेजने वाला मैसिज मैंने बिना भेज़ाई डिलीट कर दिया आज कल सोसल मीडिया पर फीमेल क्रियेटर्स अपना हुसन दिखा कर या अपना जिस्म दिखा कर फेमस हो रही हैं ऐसे में वर्सा सोलंकी एक ऐसी क्रियेटर बनकर सामने आई हैं जिनने उनके बदन के लिए नहीं उनके टेलेंट के लिए पसंद किया जाता है और इसलिए उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है वर्सा सोलंकी की एक दस साल की बेटी है लेकिन उनके पती को लेकर लोग काफी कनफ्यूज रहते हैं वीडियो आगे बढ़ाने से पहले जान लीजिए मेरा नाम है अभिसेक और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो के जरिये हम वर्सा की सकसेज स्टोरी तो जानेंगे ही और जानेंगे उनके हस्बेंट के बारे में और साथ ही जानेंगे और भी कई बाते हैं इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें तो चलिए सुरू से बात करते हैं वर्षा सोलंकी का जन्म 18 जन्वरी 1985 को मुंबई महराष्ट में हुया था वर्षा ने अपनी स्कूलिंग और ग्रेजुएशन दोनों मुंबई से ही कम्प्लीट की वर्षा को बच्पन से ही एक्टिंग का सौक था लेकिन उन्हें कभी अपना टेलेंट दिखाने का मौका नहीं मिल सका टाइम भी था वर्षा की साधी हो गई और उनकी एक बच्ची भी हो गई वर्षा की बेटी का नाम पिंकी है जो अक्सर उनके वीडियो में नजर आती है वर्षा ने अपने सोसल मीडिया सफर की सुरुआ टिक टॉक से की थी उन्होंने बस टाइम पास के लिए वीडियो बनाना स्टार्ट किया था पर क्योंके उनके एक्सप्रेशन बहुत फणी थे इसलिए कुछ टाइम बाद उनके वीडियो वाइरल होने लगे ओडियन्स का अच्छा रिस्पॉंस और पॉजिटिव कमेंट्स ने वर्षा को खुब मोटिवेट किया इसलिए उनके वीडियो और इंप्रूब होते गए और कुछ टाइम में ही उन्होंने वन मिलियन फॉलोवर्स कम्प्लीट कर लिए जब टिक टॉक इंडिया में बेन हुआ तब तक वो एक फेमस क्रियेटर बन चुकी थी टिक टॉक पर उनके 2.5 मिलियन फॉलोवर्स थे टिक टॉक के बाद वर्षा जोस एप और इंस्टाग्राम रिल्स पर वीडियो बनाने लगी और यहां उन्हें सुरू से ही अच्छा रिस्पॉंस मिला इंस्टाग्राम पर उनके जून 2021 तक लगबग 3 लाग फॉलोवर्स थे पर जून में उनका एक वीडियो वाइरल हो गया जिससे उनके फॉलोवर्स दुगने हो गए वर्षा के इंस्टा आईडी बर्षा सोलंकी 202 नाम से है जिस पर इनके 1.5 मिलियन प्लस फॉलोवर्स हो चुके हैं इंस्टाग्राम के अलावा बर्षा जिली एप, जोस, फेस्बुक और यूट्यूब इन प्लेटफॉर्म पर भी अपने कॉंटेंट अपलोड करती हैं बर्षा पैड प्रोमोशन और एडवर्टाइजमेंट से अच्छी खासी अर्णिंग करती हैं बात करें की फेमली की तो बर्षा की एक बेटी है जिनका नाम पिंकी है वो भी बर्षा की तरह टेलेंटेड है बर्षा के फैंस के बर्षा के पती को लेकर बहुत सवाल हैं क्योंकि वो कभी बर्षा के वीडियो वगेरा में दिखाई नहीं देते हैं और बर्षा भी अपने वीडियो या पिक्चर्स में सिंदूर लगाए नजर नहीं आती जब वर्सा टिक टॉक पर वीडियो बनाती थी तब तो उनके वीडियो में कभी कभी उनके हस्वें नजर आते थे लेकिन टिक टॉक के बाद वो वर्सा की वीडियो में नजर आना बंद हो गए कई रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि वर्सा और उनके पती अलग-अलग हो गई है हम दावे के साथ ये नहीं बोल सकते पर वर्सा के वीडियो या फोटोज में उनका बिलकुल दूर हो जाना इसका एक छोटा सा प्रूब भी है हाल ही में वर्सा ने जब अपने 37 में जनम दिन की पिक्चर्स पोश्ट की थी तो उसमें उनकी बेटी और उनके दोस्त मौजूद थे लेकिन वहां भी उनके पती कहीं नहीं थे ये सब बातें यही इसारा करती हैं कि वो दोनों सायद अब साथ नहीं है दोस्तो आप लूगों को इस बारे में क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं वर्सा सोलंकी के एक्सप्रेशन ने बॉलीबूर तक को अपना दीवाना बना दिया है बर्सा को एक्टरस प्रियंका चोपडा, सिंगर कनिका कपूर, एक्टरस मेगा और आदिल खान ने भी इंस्टाग्राम पर फॉलो कर रखा है और साथ ही वो कई सेलविटीज के साथ भी नजर आ चुकी है तो फ्रेंड्स ये थी लाइफ स्टोरी बर्शा सोलंकी की उमीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं आज के वीडियो में इतना ही हम प्रे करते हैं बर्शा अपनी लाइफ में वो सब कुछ अचीब करें जो वो करना चाती है वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पॉंस जरूर दें अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत बैल्यू रखती है